खबर है Mumbai के malad से, जहाँ malad police ने टक टक गैंग के दो सदस्यों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। घटना 18 मार्च 2024 की है, जब एक व्यक्ति रात के समय अपनी कार से malad पश्चिम के एमटीएनएल के पास से गुजर रहा था, तभी एक व्यक्ति आता है और कार चालक के दरवाजे पर ठोक कर कहता है कि उसके पैर पर गाड़ी चढ़ गई है, जिसके बाद गैंग के और लोग आ जाते हैं और गाड़ी के दूसरे दरवाजे को ठोकने लगते हैं। वहीं फिर जैसे ही फरियादी ने कार का कांच उतारा तो उसका एप्पल का मोबाइल फोन लेकर सभी रफू चक्कर हो जाते हैं। फौरन इस बात की जानकारी देते हुए फरियादी ने पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई। malad police ने मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू कर दी। पुलिस ने अपनी कार्रवाई में 120 सीसीटीवी फुटेज को खंगाला और फिर इस टक-टक गैंग का पर्दाफाश हुआ। पुलिस के मुताबिक यह गिरोह उत्तर प्रदेश के मेरठ से आया था और चोरी करके चला गया था, लेकिन 29 मई को malad police को पता चला कि यह गिरोह फिर इसी तरह चोरी करने वाले हैं, जिसके बाद जाल बिछाकर इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार कर उनके पास से उनके फोन बरामद कर लिए गए। जानकारी के मुताबिक टक-टक गैंग के आरोपी जहां सिग्नल वाली जगह होती थी वहां पर निशाना बनाते थे और इस शातिर गैंग ने इससे पहले 30 से 35 जगह घटना को अंजाम दिया है। फिलहाल पुलिस बाकी आरोपियों की तलाश कर रही है।
पुलिस स्टेशन malad में 18 मार्च 2024 को एक केस रजिस्टर हुआ था, जिसमें मोबाइल थेफ्ट था और कार से मोबाइल वो उठा के लेके गए थे। तो ये मामला दर्ज होने के बाद police स्टेशन की जो डिटेक्शन टीम है उन्होंने स्पॉट विजिट किया और तकरीबन सवा सौ से डेढ़ सौ सीसीटीवी कैमरास का फुटेज चेक किया और उनको एक ऐसे बात समझ आई कि उसमें एक इंटरस्टेट गैंग है और उनका स्टडी किया, उनके मोडस ऑपरेंडी का स्टडी किया और बाद में उन्होंने उनको जैसे उनतीस मई को पता चला कि ये सेम गैंग है, मेरठ का गैंग है और वो फिर से Mumbai में वही काम करने के लिए आने वाले हैं, तो पुलिस स्टेशन malad के डिटेक्शन स्टाफ ने एक ट्रैप लगाया था और वो ट्रैप में उन्होंने दो आदमियों को हिरासत में ले लिया है।